जीके मस्ती एमएस में आप लोगों का फिर एक बार स्वागत है। पिछले वीडियो में गुप्त काल के अंतर्गत आपने लूसेंट और किरण बुक में दो वीडियो में लगातार दो बुकों का आपने एक्सप्लेन देखा। आज जो लूसेंट एक्सप्लेन में ऑप्शनल वाली बुक से तो 40 तक दो बीस बीस क्वेश्चन हो गए दो पार्ट में, लेकिन आज एक्सप्लेन जब रहा नहीं है तो फिर जितने क्वेश्चन शेष बचे हैं, चाहे इकतालीस से जितने शेष हैं, वो सारे क्वेश्चन इस वीडियो में देखेंगे और ये गुप्त काल का तृतीय भाग होगा। इकतालीसवां क्वेश्चन है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना का युग है। तो नालंदा विश्वविद्यालय कुमार गुप्त अर्थात गुप्त काल है। बयालीसवां, गुप्त युग में भू राजस्व की दर थी, तो उपज का छठा भाग ये भू राजस्व की दर थी गुप्त काल में। नगरों का क्रमिक पतन किस काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी? तो नगरों का क्रमिक पतन गुप्त काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी। किस वंश के शासकों ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिए? तो गुप्त वंश के शासकों ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिए। पैंतालीसवां क्वेश्चन, दिल्ली के मेहरौली के कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद के प्रांगण में स्थित प्रसिद्ध लौह स्तंभ किसकी स्मृति में है? तो चंद्र की स्मृति में है। ना अशोक की, ना हर्ष की, ना अनंगपाल की, चंद्र की स्मृति में है। छियालीसवां क्वेश्चन है, कालिदास द्वारा रचित मालविकाग्निमित्र नाटक का नायक था। तो कालिदास द्वारा जो रचित है मालविकाग्निमित्र नाटक का नायक जो है वो अग्निमित्र है। कौन है? अग्निमित्र है। सैंतालीसवां क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त की सैनिक उपलब्धियों का वर्णन उसके किस अभिलेख में उपलब्ध है? तो समुद्रगुप्त की जो सैनिक उपलब्धियां हैं उनका वर्णन जो है प्रयाग प्रशस्ति में, अभिलेख प्रयाग अभिलेख में उपलब्ध है। अड़तालीसवां क्वेश्चन है, किस काल में स्त्रियों की पुरुषों से बराबरी थी? तो गुप्त काल में स्त्रियों की पुरुषों से बराबरी थी। उनचासवां क्वेश्चन, कौन सा राजवंश हूणों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ? तो गुप्त राजवंश हूणों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ। कौन सा नाटक कालिदास से नहीं लिखा था? तो मालविकाग्निमित्र भी लिखा था, अभिज्ञान शाकुंतलम तो लिखा ही था, विक्रमोर्वशीयम भी लिखा था, जानकी हरण जो है कालिदास जी ने ये नाटक जो है नहीं लिखा था।
अगला क्वेश्चन है इक्यावनवा, अजंता गुफाओं के सरीखी या जैसी गुफाएं अजंता गुफा मध्य प्रदेश में कहाँ है? अजंता की तरह गुफाएं जो हैं और मध्य प्रदेश में कहाँ है? मतलब अजंता गुफाएं महाराष्ट्र में हैं, ऐसी ही गुफाएं मध्य प्रदेश में कहाँ हैं? तो ऐसी ही गुफाएं जो हैं बाघ में हैं, जिसे था, धार कहते हैं। कौन सा स्थान? बाघ या धार, मध्य प्रदेश में है अजंता की तरह गुफा। बावनवा क्वेश्चन है, गुप्त वंश ने कितने शासन किया? तो ये तो हमने पहले ही बताया, 319 से 540 तक, अर्थात 319 से 500 ईस्वी तक। बाल विवाह की प्रथा आरंभ हुई गुप्त काल में। सोने के सर्वाधिक सिक्के किस काल में जारी किए गए? गुप्त काल में, है ना। यूरोपीय भाषा में अनुदित, मतलब हिंदी यवन काल में चालू की गए सोने के सिक्के, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर आए तो गुप्त काल में। पचपनवा क्वेश्चन है, यूरोपीय भाषा में अनुदित अनुवादित प्रथम भारतीय ग्रंथ कौन सा है? यूरोपीय भाषा में अनुवादित प्रथम भारतीय ग्रंथ अभिज्ञान शाकुंतलम है। कौन है? अभिज्ञान शाकुंतलम, प्रथम ऐसा भारतीय ग्रंथ जो यूरोपीय भाषा में अनुवादित किया गया। छप्पनवा क्वेश्चन, सती प्रथा का पहला उल्लेख कहाँ से मिलता है? तो एरण अभिलेख से मिलता है। कहाँ से मिलता है? एरण अभिलेख से मिलता है। क्वेश्चन नंबर सत्तावना, इन शासकों का क्रम बताइए। चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, कुमारगुप्त, स्कंदगुप्त। तो इनका क्रम जो है बिल्कुल ऐसे ही है, पहले चंद्रगुप्त प्रथम, फिर उनके बेटे समुद्रगुप्त, फिर उसके बाद चंद्रगुप्त द्वितीय, फिर उसके बाद कुमारगुप्त और कुमारगुप्त के बाद में स्कंदगुप्त। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन कहता है, गुप्तकालीन सिक्कों का सबसे बड़ा ढेर कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो भरतपुर राजस्थान के बयाना नामक स्थान से, भरतपुर राजस्थान से बयाना नामक स्थान से गुप्तकालीन सिक्कों का सबसे बड़ा ढेर प्राप्त हुआ है। उनसठवां क्वेश्चन है, किस गुप्त शासक को नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक माना जाता है? तो कुमारगुप्त प्रथम को नालंदा विश्वविद्यालय का शासक माना जाता है, ए संस्थापक माना जाता है। साठवां क्वेश्चन, इसमें दो कोटेशन दिए गए हैं। पहला कोटेशन, भारत प्राचीन भारत में सामंती व्यवस्था का अभ्युदय सैनिक अभियानों में देखा जा सकता है। प्राचीन भारत में सामंती व्यवस्था का अभ्युदय सैनिक अभियानों में देखा जा सकता है। दूसरा, गुप्त काल में सामंती व्यवस्था का पर्याप्त विस्तार हुआ था। तो इन दोनों वाक्यों के बारे में सेंटेंस लिखिए। देखिए ए और आर दोनों सही हैं। ये भी सही है कि प्राचीन भारत में सामंती व्यवस्था का अभ्युदय सैनिक अभियानों में देखा जा सकता है, और ये भी सही है गुप्त काल में सामंती व्यवस्था का पर्याप्त विस्तार हुआ था। दोनों सही हैं, किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता। ये अलग बात है कि इसीलिए बताई गई है।
इकसठवां क्वेश्चन, गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार निम्नलिखित किस एक पत्तन से संचालित होता है? तो ताम्रलिप्त से। गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार जो है किस एक पत्तन से संचालित होता था? तो ताम्रलिप्त एक पत्तन है, बंदरगाह है, वहां से गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार संचालित होता था। बासठवां क्वेश्चन है, गुप्त शासकों द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के कहलाते थे। तो गुप्त शासकों द्वारा जो चांदी के सिक्के जारी किए गए, सोने के सिक्के तो दिनार कहलाते थे, चांदी के सिक्के रूपक कहलाते थे। क्या कहलाते थे? रूपक। तिरसठवां क्वेश्चन है, एक तरफ बताया गया है महान विद्वान का नाम लिखा है और दूसरी तरफ उसका क्षेत्र लिखा है, तो बताएंगे सभी। विशाखा दत्त जो थे वो नाटक है, विशाख दत्त जो है इन्होंने नाटक लिखा है। और बारह मिहिर जो हैं ये खगोल वैज्ञानिक थे। चरक जो थे ये चिकित्सा से संबंधित थे और ब्रह्मगुप्त जो थे ये गणित से संबंधित थे। विशाख दत्त नाटक, बारह मिहिर खगोल विज्ञान, चरक चिकित्सा, ब्रह्मगुप्त गणित। चौसठवां क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में विद्या, कला व साहित्य का महान केंद्र कौन सा था? तो ना तो धारवाड़ था, ना तो वाराणसी थी, ना विदिशा थी, ना उज्जैन। सही ऑप्शन था उज्जैन। कौन सा है? उज्जैन जो है महान केंद्र था। अगला, कालिदास की किस कृति की गिनती विश्व की सौ प्रसिद्ध साहित्यिक कृतियों में होती है? तो अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास की कृति है जिसकी गिनती विश्व की सौ प्रसिद्ध साहित्यिक कृतियों में होती है। छियासठवां क्वेश्चन है, वर्तमान गणित में दशमलव प्रणाली आविष्कार का श्रेय निम्न में से किस युग को जाता है? तो आर्यभट्ट ने दशमलव प्रणाली गुप्त युग को। निम्न में से कौन सा गुप्त वंश के पतन का कारण नहीं था? नंबर एक, स्कंदगुप्त के बाद केंद्र की शक्तियों का दुर्बल होना, तो ये तो कारण था। हुणों का आक्रमण हो रहा था, ये भी कारण था। प्रांतीय शासकों का विद्रोह, ये भी कारण था। सत्ता के नियंत्रण के लिए आंतरिक कला, आंतरिक कला नहीं थी, लेकिन ये तीनों कारण मुख्य थे। स्कंदगुप्त के बाद केंद्र की शक्तियों का दुर्बल हो गई, हुणों का आक्रमण भी अधिक हुए, प्रांतीय शासकों का विद्रोह भी हुआ। अड़सठवां क्वेश्चन है, किस गुप्त शासक ने अपने सिक्कों पर अपने को वीणा बजाते हुए आकृति में अंकित करवाया? तो समुद्रगुप्त ने। वह प्रथम भारतीय विद्वान कौन था जिसने गणित को एक पृथक विषय के रूप में स्थापित किया? आर्यभट्ट ने। पृथक विषय के रूप में गणित को स्थापित करने वाला विद्वान आर्यभट्ट। गुप्तकालीन पुस्तक नवीन नवी नवनीतकम, क्वेश्चन नंबर सत्तर कह रहा है, पुस्तक जो है गुप्तकालीन नवनीतकम जो है इसका संबंध चिकित्सा से है। तांबा का सिक्का जारी करने वाला पहला गुप्त शासक कौन था? तो पहला गुप्त शासक जो था वो रामगुप्त था। कौन था? रामगुप्त। अच्छा, बहत्तरवां जो है वो है अभिलेख, तो समुद्रगुप्त का जो अभिलेख है वो प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख, और चंद्रगुप्त द्वितीय का अभिलेख जो है वो मेहरौली लौह स्तंभ लेख, और स्कंदगुप्त का जो अभिलेख है वो भीतरी स्तंभ लेख, और बुद्धगुप्त का अभिलेख जो है वो पहाड़पुर ताम्रपत्र। समुद्रगुप्त का प्रयाग प्रशस्ति, चंद्रगुप्त द्वितीय का मेहरौली लौह स्तंभ लेख, स्कंदगुप्त का भीतरी स्तंभ लेख और बुद्धगुप्त का पहाड़पुर ताम्रपत्र। तिहत्तरवां क्वेश्चन है, मुद्रा के प्रकार और शासक। तो कुमार देवी प्रकार जो है ये चंद्रगुप्त प्रथम शासक था। कुमार देवी प्रकार की मुद्रा चंद्रगुप्त प्रथम के शासन में। वीणा वादन का प्रकार जो मुद्रा का वीणा वादन प्रकार है ये समुद्रगुप्त। चक्र विक्रम का प्रकार चंद्रगुप्त द्वितीय शासक। कार्तिकेय प्रकार कुमारगुप्त प्रथम शासक। तो ये मुद्रा के प्रकार और शासक है। कुमार देवी प्रकार चंद्रगुप्त प्रथम, वीणावादन प्रकार समुद्रगुप्त, चक्र विक्रम प्रकार चंद्रगुप्त द्वितीय, कार्तिकेय प्रकार कुमारगुप्त प्रथम। अच्छा, चौहत्तरवां क्वेश्चन है, शासक दिए गए हैं सूची ए में और उपाधि दी गई है, तो ऐसे मिलाए दे रहे हैं। चंद्रगुप्त प्रथम को महाधिराज की उपाधि मिली थी, समुद्रगुप्त को अश्वमेघ पराक्रम की उपाधि थी, और चंद्रगुप्त द्वितीय को परम भागवत की उपाधि मिली थी, और स्कंदगुप्त को शक्रोपम की उपाधि मिली थी। क्या? शक्रोपम। पचहत्तरवां क्वेश्चन है, इसमें शासक है उसकी पत्नी, तो चंद्रगुप्त प्रथम की पत्नी थी कुमार देवी, जो लिच्छवी वंश की थी, कुमार देवी। रामगुप्त की पत्नी थी ध्रुव देवी, रामगुप्त की पत्नी थी ध्रुव देवी, और समुद्रगुप्त की पत्नी थी दत्ता देवी, समुद्रगुप्त की पत्नी थी दत्ता देवी, और रुद्रसेन द्वितीय की पत्नी थी प्रभावती गुप्त, प्रभावती गुप्त, रुद्रसेन द्वितीय। छिहत्तरवां क्वेश्चन है, किस गुप्त शासक ने दक्षिण पथ में स्थित बारह राज्यों पर धर्म विजय प्राप्त की? तो समुद्रगुप्त ने दक्षिणा पथ में स्थित बारह राज्यों पर धर्म विजय प्राप्त की। सतहत्तरवां क्वेश्चन है, सर्व राजोच्छयता, सर्व राजोच्छेता मानी सभी राजाओं को उखाड़ फेंकने वाले की उपाधि किसको मिली? तो सर्व राजोच्छेता है चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त को ये उपाधि मिली, सर्व राजोच्छेता समुद्रगुप्त को। किसने अंतिम शक शासक रुद्र सिंह तृतीय को पराजित कर और उसकी हत्या कर शकों का अंतिम रूप से उन्मूलन किया? किसने अंतिम शक शासक रुद्र सिंह तृतीय को पराजित कर, शक शासक जो अंतिम था रुद्र सिंह तृतीय को पराजित कर उसकी हत्या कर शकों का अंतिम रूप से उन्मूलन किया चंद्रगुप्त द्वितीय ने। किसका? किसने? चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों को समाप्त कर दिया।
उन्यासीवां क्वेश्चन है, मतलब रचनाकार हैं और रचना है, आर्यभट्ट ने रचना जो लिखी है वो आर्यभट्टी है। धन्वंतर ने जो रचना लिखी है वो नवनीतिकम है, नवनीति कम अभी आई थी, नवनीति कम जो है चिकित्सा से संबंधित है नवनीत कम धन्वंतर ने। ब्रह्मगुप्त ने जो रचना लिखी है ब्रह्म सिद्धांत लिखे हैं। बारह मिहिर ने लिखी है पंच सिद्धांतक लिखी है, बारह मिहिर ने पंच सिद्धांतक। अस्सीवां क्वेश्चन है, सुदर्शन झील जिसका निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य के सौराष्ट्र प्रांत के गवर्नर पुष्यगुप्त ने करवाया था तथा जिसकी मरम्मत पहली बार शक शासक रुद्रदमन ने करवाई थी, दूसरी बार मरम्मत किसने करवाई? स्कंदगुप्त ने। चंद्रगुप्त मौर्य जो थे उन्होंने सुदर्शन झील का निर्माण कराया। सौराष्ट्र का जो सौराष्ट्र प्रांत का जो गवर्नर था पुष्यगुप्त, तो उसने इसकी मरम्मत करवाई है ना। शक शासक जो रुद्रदमन था उसने करवाई, मतलब चंद्रगुप्त मौर्य के कहने पर जो पुष्यमित्र था इसका सौराष्ट्र का गवर्नर चंद्रगुप्त मौर्य का, उसने सुदर्शन झील बनवाई थी। मरम्मत शक शासक जो था रुद्रदमन ने करवाई और दोबारा से मरम्मत स्कंदगुप्त ने कराई। इक्यासीवां क्वेश्चन है, प्रशासकीय विभाजन और प्रशासक क्या कहलाता था? तो सूची ए में प्रशासकीय विभाजन और सूची दो में प्रशासक। तो भुक्त यानी प्रांत, प्रशासक उपरी कहलाता था। विषय यानी जिला, विषयपति कहलाता था। नगर यानी नगरपति, ग्राम यानी ग्रामिक। कौन सुमेलित नहीं है? तो महासंधि विग्रहिक, ये युद्ध व शांति का मंत्री है महासंधि विग्रहिक विग्रहिक। महादंड नायक सेना का सर्वोच्च अधिकारी कहलाता है। विनय स्थित स्थापक धार्मिक मामलों का प्रमुख अधिकारी कहलाता है, ये भी सही है। महाअश्वपति गज सेना का अध्यक्ष नहीं है, अश्वों की सेना का होता है, यही नहीं सुमेलित है। तो महासंधि विग्रहिक युद्ध व शांति का मंत्री, महादंडनायक सेना का सर्वोच्च अधिकारी, विनय स्थित स्थापक धार्मिक मामलों का प्रमुख अधिकारी, और ये महाश्वत अश्व है लेकिन इसमें गज सेना दिया है तो इसीलिए गलत है। तिरासीवां क्वेश्चन है, क्षेत्र भूमि जो है ये कृषि योग्य भूमि थी, वास्तु भूमि निवास योग्य भूमि थी, अप्रहत भूमि जो है जंगली भूमि थी, खिल भूमि जो है कृषि के लिए अनुपयुक्त भूमि थी, खिल भूमि जो है कृषि के लिए अनुपयुक्त भूमि थी, तो ये सही है। क्षेत्र भूमि कृषि योग्य भूमि, वास्तु भूमि निवास योग्य भूमि, अप्रहत भूमि जंगली भूमि, खिल भूमि कृषि के लिए अनुपयुक्त भूमि। चौरासीवां है, कौन सही सुमेलित नहीं है? तो किराता अर्जुनियम भारवी ने लिखी है, दस कुमार चरित्र दंडिन ने लिखी है, मृच्छकटिकम शूद्रक ने लिखी है, प्रयाग प्रशस्ति जो है ये रविकीर्ति ने नहीं लिखा, प्रयाग प्रशस्ति जो है रुद्रदामन ये इसने लिखा है। कौन सही सुमेलित नहीं है? बाघभट्ट अष्टांग हृदय सही है, कामंदक नीतिसार, विशाखादत्त मुद्रा राक्षस, भर्तृहरि मेघदूतम ने कालिदास ने लिखी है, लेकिन इसमें दे दिया है मेघदूतम भर्तृहरि, तो यही गलत है। विशाखदत्त मुद्रा राक्षस सही है, कामदकम नीतिसार ये भी सही है, वाग्भट अष्टांग हृदय, वाग्भट ने अष्टांग हृदय लिखी है ये भी सही है, विशाखदत्त ने मुद्रा राक्षस लिखी ये भी सही, कामांदक नीतिसार ये भी सही, भर्तृहरि ने मेघदूत नहीं लिखी ये गलत है। छियासवां क्वेश्चन है, सूची ए सूची दो। तो श्रेष्ठ जो होता है वो साहूकार, सार्थवाह या व्यापारी कहलाता था। कुलिक जो है ये शिल्पी या कारीगर कहलाता था। कायस्थ जो थे ये लेखक थे। श्रेष्ठ, साहूकार, सार्थवाह, व्यापारी, कुलिक शिल्पी या कारीगर, कायस्थ लेखक। मिहिरकुल का संबंध था हूण। मिहिरकुल का संबंध था हूण। कन्नौज को सर्वप्रथम महत्ता प्रदान करने वाले थे मौखरी। कन्नौज को सर्वप्रथम महत्ता प्रदान करने वाले थे मौखरी। गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की पदवी ग्रहण की थी ये चंद्रगुप्त द्वितीय थे। गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की पदवी ग्रहण की थी चंद्रगुप्त द्वितीय थे। कुतुब मीनार के निकट स्थित लौह स्तंभ वैज्ञानिकों का ध्यान क्यों खींच रहा है? उसकी जंग रो, रोध रोधकता के कारण। इक्यानवे क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में गुप्त काल से संबंधित गुफा चित्रांकन के केवल दो उदाहरण उपलब्ध हैं। इनमें से एक अजंता की गुफाओं में किया गया चित्रांकन और गुप्त काल के चित्रांकन का दूसरा अवशिष्ट उदाहरण किस स्थान पर है? तो बाघ गुफाएं जो महा मध्य प्रदेश में है, बाघ गुफाएं, ये गुप्तकालीन का चित्रांकन है गुफाओं में। एक महाराष्ट्र की अजंता की गुफाएं, दूसरा मध्य प्रदेश की बाघ गुफाएं। बानवेवां क्वेश्चन है, पुंड्रकवर्धन भुक्ति अवस्थित है, मतलब एक प्रांत है पुंड्रकवर्धन भुक्ति, ये उत्तर बंगाल में है। परम भागवत उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक था समुद्रगुप्त। परम भागवत उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक था समुद्रगुप्त। तो ये तो गुप्त काल के सारे क्वेश्चन हुए। अगला जो टॉपिक आएगा वो आएगा गुप्त गुप्त उत्तर काल या वर्धन काल। Thanks for watching.